हलो स्टूडेंट मैं हूँ रीना आप देखे रहें रीना अकेडमी चैनल आप सभी का मेरी चैनल में स्वागत है अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिए और बेल आइकन को दबाना ना भूले ताकि मेरी अगले आने वाले व यह बताना इस पार्ट के अंतर गथ हम पढ़िंगे शुरीमती प्रतिभाषें माजी जो कि इस पार्ट की लेकी का है उन्होंने डाक सेवा में अपने पद पर कारिरत पैकर कवर सिंग से बातचित किया है यानि वारता लाप किया है वारता लाप का अर्थ होता है बातचित करना तो इस पार्ट में कवर सिंग का साक्षात कार यानि इंटर्व्यू लिया है श्रीमती पर्दिभा शर्मा जी ने इस पार्ट को पढ़ने से पहले हम आपको जो पिछला पाड़ता पाड़्च है चिठी का सफर उसमें से कुछ मेन बात आपको बताना चाहते हैं जैसे कि एक अक्टूबर 1854 को डाग का से शुरुआत हुई थी भारत में और 15 अगास 1972 को पिनकुट की शुरुआत हुई थी और जो डाग विवाग है डा जाता है यानि जब वो तरक्की करता है तो उसको पैकर का पद मिलता है पैकर के बाद अगर उसका जो है प्रमोशन होगा तो डाकिया बनता है डाकिये के बाद जो है पोस्ट मास्टर प्रमोशन होने के बाद वो बन सकते हैं तो यह पोस्ट होते हैं पोस्ट आपिस में करा रही है इस धुप का मचा लेते हुए दो पैकर और तीन महिला डाकिया फटा-फट डाक शाटने का काम कर रहे हैं वहीं पर मैंने सरकार से पुरसकार पाने वाले डाकिया कावर सिंजी से बात की यही बातचित आगे दे जा रही है मतलब यहां पर जो लेखी का है श्रीमत मतलब आपका नाम क्या है तो कवर सिंग जी ने बताना शुरू किया मेरा नाम कवर सिंग है मैं हिमांचल परदेश के शिमला जिले के नरेवा गाओं का निवासी हूँ मेरा उम्र मेरी उम्र 45 साल 45 आनी बच्चो 45 पियस के थे वो अगला प्रशन लेखी का ने किया आपके परिवार में कौन कौन है उनके बारे में कुछ बताईए तो आगे जो पैकर थे कवर सिंग उन्होंने बताना शुरू किया मेरे चार बच्चे हैं तीन लड़किया और एक लड़का दो लड़कियों की शादी हो चुकी है मेरा एक और बेटा भी था पर वह मेरे गाओं में एक पहाडी से लकडियां लाते हुए गिर गया जिससे उसके मौत हो गई तो बच्चों आप सभी को पता है ना जो पहाडी एरिया होती है जो पहाडी इलाका होता है उसमें उबर खावर जगा होती है जंगल होते हैं तो वहां से थोड़ी से भी भूल चुक हो जाती है तो आपके इलाके मिस्तर की घटनाएं क्या अक्सर होती है तो आगे जो पैकर थे कवर सिंजी ने बताने शुरू कि या जी ऐसी घटनाओं का होना और साधारण नहीं है मतलब ऐसी घटनाओं यहां पर होती ही रहती है यहां हर साल तिर्ची ढलानों या ढाकों से घास काटतेवे कई औरते गिर कर मर जाती है फिर भी यहां ऐसे ही रास्तों पर चलना पड़ता है क्योंकि दूसरे कोई रास्ते होते ही नहीं हमारे गाउं में अभी तक बस नहीं पहुंच पाती है हिमांचल के हजारों ऐसे गाउं हैं जहां पैदल चल कर ही पहुंच सकते हैं मतलब अच् इतनी तरक्य हो ρह ही है य कि मतलब तरक्य होती ही जा रही यह ओड़ वे दूप ayudar लिकिन अर जा थे कास की घुट से काश्या पर प्रेस तरक्या को स्नेने पर्षान कहां पर आपके बच्चे पढ़ने केसे पर प्ढ़ते होंगे तो आगे काश्या जैँ किया मेरे बच्चे गाओं के स्कूल में पढ़ने जाते हैं इसकूल लगबक 5 किलो मेटर दूर है मेरी एक लड़की दस्वी तक पढ़ी है दूसरी बारवी तक तीस्री लड़की बारवी कक्षा में पढ़ रही है और बेटा दसवी में पढ़ता है यानि 10th classman का बेटा पढ़ता है फिर अगला प्रश्णता आप जहां काम करते हैं वहां आपके अलावा और कौन कोन है कि आपको डाकिया ही कहकर बुलाते हैं तो कवर सिंग जवाब दिया पहले मैं भारती डाक सेवा में ग्रामीर डाक सेवक था अब मैं पैकर बन गया हूँ पर हूँ वही नीली वर्थी वाला डाक सेवक यानि बच्चों हमने आपको शुरू में बताया था ना जो डाक सेवक, मतलब जो डाक होता है, जो पॉश्ट आपिस होता है, उसमें सबसे पहला पद होता है, ग्रामीर डाक सेवक का, तो ग्रामीर डाक सेवक जब अपने पद से पद उन्नती करता है, यानि जब वो अपने पद से उपर जाता है, तो उसको मिलता है पद पैकर का, कुछ करना होता है चिठिया रेश्ट्री प्रत्र पार्शल बिल बूढ़े लोगों के पेंशन आदे छोड़ने गाउं गाउं जाता हूं अगला प्रस्था लेखिका क्या यह सब अभी भी करना पड़ता है क्योंकि अब तो सूचना और संदेज देने के बहुत से नए तरीक विधाएं बहुत जादा मिल लही है तो वहां पर बहुत आसान है जैसे फोन, मोबाइल, एमेल बगएरा लेकिन गाउं में तो आज भी संदेज पहुचाने का सबसे बड़ा जरिया डाकी ही है इसलिए गाउं के लोग डाकीय का बड़ा आदर और सम्मान करते हैं अपनी च जवाब दिया सुना तो आपने बिल्कुल ठीक है हमारे देश की डाक सेवा आज भी दुनिया के सबसे बड़ डाक सेवा है और सबसे सस्ती भी केवर पांच रुपए में देश के किसी भी कोने में हम चिठ्थी भेज सकते हैं पोश्टकार्टों केवर 50 पैसे का ही है यानि 50 पैसे में ही हम देश के हर कोने में अपना संदेश भेज सकते हैं तो बच्चों ये कुछ बाते हमारे भारती डाक सेवा की है यानि पूरी दुनिया से सबसे ज़्यादा सस्ती जो डाक सेवा है वो अपने इंडिया में है और सबसे बड़ी भी है और सबसे सस्ती भी आपक तो यह खासियत हमारे डाक सेवा की अब आगे है श्रीमती प्रद्वा शर्मा लेका ने अगला प्रशन किया आपको अपनी नौकरी में मज़ा तो बहुत आता होगा यह आपको अपनी नौकरी करने में कितना अच्छा लगता है ऐसा कुछ उनका प्रशन था तो उन्होंने ज काम करते थे उनको काम करने के बदले जो संतुष्टी मिलती थी वही जो है इसमें वह बता रहे हैं कवरसिंग जी कि मतलब जो सिपाई होते हैं जो पुलिस वगारा होते हैं जो अपने घर से बहुत दूर रहते लेकि उनके चिठ्टी और उनके बुड़े माबाप को ले ज निक्ति पत्र होता था तो लोग बहुत खुस होते थी मतलब आगे कवरसिंग जी बता रहे हैं कि अगर किसी का रिजल्ट यानि जो पास होने के बाद उनको जो मिलता था प्रमाड पत्र और उसके बाद किसी का जो जौनिंग लेटर होता था निक्ति पत्र होता था तो यह महिने तक वे मेरा इंतजार करते थी क्योंकि हिमाचल में बुढ़े लोगों को जो पेंशन था वो हर महिनी नहीं दिया जाता था बलकि छै महिने में एक अठा ही दे दिया जाता था तो अगला प्रशन था क्या आप सुरू से इसी डागर में काम कर रहे हैं तो कवर सिंग ने गाउं में टेलीफोन नहीं थे बसे भी सिर्फ मुख्यालें तक ही जाती थी अभी भी कई ऐसे गाउं हैं जहाना तो बस जाती है और नहीं वहार टेलीफोन है ऐसी जगह में ग्रामिल डाग से वक्षा बहुत मान किया जाता है मतलब ऐसी जगह जहां पे कोई मैसेस मुचाना आसान काम तो नहीं होगा इसका उत्तर कवर्शिंग में दिया बच्चों तो आगे कवर्शिंग में जवाब दिया हम मुश्किले तो आती ही है जब मैं किनोर चीले के मुख्याले रिकांग प्यों में नौकरी करता था तो सुबह 6 बजे मेल डूटी शुरू हो ज पीती जो है हिमाचल परदेश का सबसे ठंडा और उचा जिला है यह बात आप याद रखेगा इंजिलों में अप्रेल महीने में भी बर्फ वारी होती है यहाँ पर बर्फ पढ़ने लगती है बर्फ में चलते हुए पैरों को ठंड से बचाना पड़ता है वरना इस नोबा हिमाचल के एक गाउं से दूसरे गाउं की दूरी लगबख 4-5 किलो मेटर तक होती है हिमाचल के गाउं छोटे-छोटे होते हैं एक गाउं में बस 8-10 या कभी कभी 6-7 घर भी होते हैं इसलिए चलना काफी पड़ता है चलना तो खेर हमारी आदत में ही शामिल हो चुका है ग्रामेर डाके की जिंद्गी में तो चलना ही चलना है तो कुछ ऐसा जवाब दिया था कभर सिंग जी ने अगला प्रश्म था लेकिका का आपने बताया था कि पहले आप डाक से वक थे अब पैकर है इसके आगे भी कोई परमोशन है क्या तो कभर सिंग ने जवाब दिया पैकर के बाद डाकिया बन सकते हैं, बस एक इमतहान पास करना पड़ता है, यानि एक एक्जाम देना पड़ता है, और उस एक्जाम में पास होने के बाद हम पैकर के बाद डाकिया बन सकते हैं, अभी तो काम के हिसाब से हमारा वेतन, यानि हमारी जो सैल्डेयों बहुत कम है सारा दिन कुर्सी पर बैट कर काम करने वाले बाबू का वेतन कहीं ज़्यादा होता है पैकार का वेतन बाबू के जितना ही हो जाता है अब तो डाकी की नोकरी में लगना भी बहुत मुश्किल है हम में से जितने डाकी रिटायर हो चुके हैं उनकी जगा नए डाकियों को नहीं रखा जा रहा है इसलिए पुराने डाकियों पर काम का बुष दिन प्रती दिन बढ़ता ही जा रहा है ना जाने आने वाला समय कैसा होगा मतलब अपनी बातों में कवर सिंग जी बता रहा है कि जो रिटायर हो गए है डाकिया उनकी जगा पर नहीं भरतिया नहीं हो रहे है बलकि पुराने डाकियों के उपर रिटायर हुए डाकियों का काम और उनका काम यानि उनके उपर काम का बुष बढ़ता ही जा रहा है अगला प्रश्था लेकी का प्रतिवा शर्मा जी का काम के दोरान कभी कोई बहुत खास बात हुई हूँ तो कवर्सिंजी बता रहे हैं कि एक घटना आपको सुनाता हूँ मेरा तबादला शिमला के जनरल पोस्ट आपिस में हो गया था वहां मुझे रात के समय रेस्ट आपिस चोकिदारी का काम दिया गया था यह 1998 की बात है या 1998 की बात है 29 जन्वरी यानि 29 जन्वरी को रात लगबग 10.30 का समय था बाहर से किसी ने पोस्ट आपिस का दर्वाजा खटकटाया तो मैंने पूछा यानि कवरसिंग ने पूछा कौन है तो जवाब आया दर्वाजा खोलो तुमसे बात करनी है तो मैंने दर्वाजा खोला तो अचानक 5-6 लोग अंदर घुसे और मुझे पीटना शुरू कर दिया मैंने पूछा क्यों पीट रहे हो तो उन्होंने कोई जवाब नहीं दिया सारे आफिस की लाइटी बंद कर दी इससे पहले कि मैं कुछ समझ पाता मेरे सिर पर किसी भारी चीज से कई बार मारा जिससे मेरा सिर फट गया मैं लगातार चिलाता रहा उसके बाद मैं बेहोश हो गया मुझे कुछ भी पता ना चला अगल दिन जब मुझे होश आया तो मैं सिमला के इंद्रा गांधी मेटकल कॉलिज के अस्पताल में दाखिल था सिर में भयंकर दर्द हो रहा था उन दिनों मेरा 17 साल का बेटा भी मेरे साथ ही रहता था उसी से पता चला कि मेरे चिल लाने की आवाज सुनकर लड़का और आपिस के दूसरे लोग नजदेख ही रहते थे दर्वाजों के सी से तोड़कर अंदर आया और मुझे अस्पताल पहुचाया मेरे सेर पर कईट आके लगे हैं जिसकी वज़े से आज भी मेरी एक आंख से दिखाई नहीं लेता है सरकार ने मुझे जान पर खेल कर डाग की चीज़े बचाने के लिए बेस्ट पोस्ट मैन का इनाम दिया यह इनाम 2004 यानी 2004 में मिला इसी नाम में 500 रुपय और प्रशश्टी पत्र दिया जाता है मैं और मेरा परिवार बहुत खुस हुए आज भी मैं गर्व से कहता हूँ मैं बेस्ट पोस्ट मैन हूँ तो बच्चों इस पार्ट में यानी जो आखरी प्रश्ण था लेखी का का इसमें जो कवर्सिंग ने जो जवाब दिया जो उत्तर दिया वो हमको बहुत ही ज़ादा अंदर तक छूजाता है यानी उनके सैलरी बहुत कम थी लेकिन फिर भी उस कम सैलरी में वो बहुत ज़ादा खुस थे जो पैकर थे कवर्सिंग जी और इतना बड़ा हास्ता होने के बाद भी वो अपने आपको जो सरकार की तरब से पास सो रुपए और पस्रस्ति पत्रों को दिया गया वो बहुत ही खुश हो और अपने आपको गरवानित मैं शुच कर रहे हैं और कह रहे हैं कि मैं बेस्ट पोस्ट मैं हूँ तो बच्चों इस तरह से आपको इस पाट से सीख मिलती है कि आपको कितना भी कम उपर वाला दे यानि जितना भी आपको मिला है आप उसी में खुश रहे और अपने काम को लगातार और इमानदारे से करते हुए आगे बढ़िए ठैंक यू